हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरी चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 2020 की Tamil language drama film Soorarai Pottru का, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया हुआ है उड़ान। फिल्म को लिखा और डायरेक्ट किया हुआ है सुधा कोंगारा ने। फिल्म के लीड रोल में आपको देखने को मिलेंगे Suriya और Aparna Balamurali. कहानी की बात करें तो नीडुमारन, जिसका रोल प्ले करते नजर आएंगे Suriya, जो एक वेल एजुकेटेड यूथ है और उसका सपना है कि वो एक एयरलाइन स्टार्ट करे और उसी के लिए उसने पायलट की पढ़ाई की और साथ ही में एयरफोर्स ज्वाइन किया था। लेकिन जैसे ही थोड़ा टाइम बीतता है उसके बाद वो और उसके दोस्त अपने ड्रीम को फुलफिल करने के लिए अपनी सेटल जॉब को वो छोड़ देते हैं। नेडुमारन और उसके दोस्त सभी मिलकर एक लो कॉस्ट एयरलाइन चालू करना चाहते हैं और उसका नाम है डेक्कन एयर। लेकिन नेडुमारन के लिए अपना सपना पूरा करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि कंपटीशन में काफ़ी बड़े-बड़े लोग हैं, जिसमें एक है परेश गोस्वामी, जिसका रोल प्ले करते नजर आएंगे Paresh Rawal. तो बाकी की कहानी यही है कि नेडुमारन किस तरह से सभी मुसीबतों का सामना करेगा और अपना ड्रीम फुलफिल करेगा और किस तरह से वो डेक्कन एयर को लॉन्च करता है, उसके बाद क्या प्रॉब्लम आती है, उसको किस तरह से फेस करता है, ये पूरी जर्नी ही फिल्म की कहानी है। ये सब चीज़ें देखने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। फिल्म के राइटर डायरेक्टर यानी कि सुधा कोंगारा, जिन्होंने एक बार फिर से एक शानदार स्टोरी हमारे सामने पेश की हुई है। उनकी फिल्म साला खड़ूस मैंने देखी हुई थी, वो काफ़ी शानदार फिल्म थी। उसके बाद मैंने उनकी ये दूसरी फिल्म देखी हुई है, जो भी काफ़ी बढ़िया फिल्म है। फिल्म की कहानी काफ़ी बढ़िया तरीके से लिखी हुई है, जिसमें जो इमोशंस डाले हुए वो काफ़ी परफेक्ट नज़र आ रहे हैं। फिल्म की जो रियल स्टोरी थी उसमें कुछ फिक्शनल एलिमेंट उन्होंने ऐड किए हुए, लेकिन उस एलिमेंट को इतनी बेहतरीन तरीके से उन्होंने इंसर्ट किया हुआ है जिसकी वजह से फिल्म देखने का मज़ा हमारा दुगना हो जाता है। फिल्म में जिस तरह से उन्होंने इमोशंस का रोलर कोस्टर चलाया हुआ है वो काफ़ी शानदार है। फिल्म के सभी emotion, each and every emotions हमें टच कर जाते हैं और फिल्म के सभी एस्पेक्ट हमारे लिए परफेक्ट वे में काम कर जाते हैं। जिस तरह से उन्होंने फिल्म का ड्रामा ग्रीटी वे में दिखाया हुआ है वो काफ़ी बढ़िया है, वही फिल्म का बिगेस्ट हाईलाइट पॉइंट है। साथ ही में लीड कैरेक्टर को उन्होंने जिस तरह से कैरेक्टराइज किया हुआ है और उसको इस्टेब्लिश किया हुआ है, वो सभी चीज़ों में हमें मज़ा आता है और उन सभी चीज़ों में जो इमोशंस देखने को मिलते हैं वो हमें अच्छी तरह से कनेक्ट होते हैं। Suriya और Aparna Balamurali के पास भी उन्होंने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस निकलवाई हुई है। फिल्म में डायरेक्टर ने पति पत्नी के बीच का जो एंगल दिखाया हुआ है, बाद में माँ बेटे का जो एंगल दिखाया हुआ है, वो सभी चीज़ों का अच्छा मिश्रण किया हुआ था। और उन्होंने Suriya और Paresh Rawal के बीच में जिस तरह से तकरार दिखाई हुई है वो सभी एपिसोड फिल्म के प्रति हमें और भी ज़्यादा एंगेजिंग रखते हैं। और इन सभी चीज़ों में जो अलग-अलग हमें डिफरेंट इमोशंस देखने को मिलते हैं वो, वो पूरी तरह से हमें फिल्म के प्रति पकड़ के रखते हैं, जिसकी वजह से फिल्म के जितने भी इमोशनल एस्पेक्ट थे जितने भी इमोशंस थे वो हमें फिल्म खत्म होने के बाद भी याद रहेंगे। फिल्म में आपको ऐसे सीन्स भी देखने को मिलेंगे जहां पे आपके रोंगटे भी खड़े हो जाएंगे और डायरेक्टर सुधा का जो नरेशन देखने को मिलता है वो भी हमें अच्छी तरह से एंगेजिंग और इम्प्रेस कर जाता है। इसके अलावा दूसरे सभी टेक्निकल एस्पेक्ट में फिल्म काफ़ी मजबूत नजर आ रही थी। फिल्म का जो म्यूजिक और बैकग्राउंड स्कोर था वो फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट पॉइंट था। जीवी प्रकाश कुमार ने इस फिल्म का म्यूजिक दिया हुआ है और उन्होंने फिल्म के सभी सीन को काफ़ी हाईलाइट किया हुआ है। उनके म्यूजिक और उनके बैकग्राउंड स्कोर के थ्रू फिल्म देखने का मज़ा हमारा दुगना हो जाता है। सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो कैमरा वर्क काफ़ी स्टनिंग देखने को मिलता है। जिस तरह से गांव का लोकेशन दिखाया हुआ है, एविएशन का बैकड्रॉप दिखाया हुआ है, उन सभी चीज़ों को बढ़िया तरीके से शोकेस करके हमारे सामने पेश किया हुआ है। फिल्म के वीएफएक्स की बात करें तो वो काफ़ी टॉप नॉच वाला देखने को मिलता है। फिल्म के वीएफएक्स इतने बेहतर है जिसकी वजह से फिल्म देखते समय आपको ज़रा भी दिक्कतें नहीं आएगी और ज़रा भी महसूस नहीं हो पाएगा कि इसमें वीएफएक्स यूज़ हुआ है। इसके अलावा फिल्म के डायलॉग अच्छे थे। डबिंग की बात करें तो हिंदी डब वर्जन में Suriya को आवाज़ दे रहे हैं संकेत म्हात्रे, उनकी आवाज़ बढ़िया तरीके से सूट कर रही थी, लेकिन ओरिजिनल लैंग्वेज में अपनी वॉइस के थ्रू Suriya अपने कैरेक्टर में एक डेप्थ क्रिएट करते हैं वो डबिंग में पूरी तरह से नहीं मिल पाती है। लेकिन वॉइस संकेत म्हात्रे की थी तो वो परफेक्टली सूट कर रही थी और एक कैरेक्टर बढ़िया तरीके से एस्टेब्लिश हो रहा था डबिंग के थ्रू। इसके अलावा दूसरे सभी एक्टर को जो वॉइस दी हुई थी वो भी परफेक्टली सूट कर रही थी। मुझे सिर्फ Paresh Rawal की वॉइस से ही थोड़ी दिक्कतें आ रही थी। उनकी ओरिजिनल वॉइस हमने सुनी हुई है, उसके मुकाबले जो डबिंग वाली वॉइस थी वो हमें परफेक्ट सूट नहीं हो पाती है, फिर भी उस वॉइस के साथ हम सेटल नहीं हो पाते। उनके लिए वो वॉइस ओवर आर्टिस्ट सूट नहीं हो रहा था, वो चेंज करना चाहिए था। तो ओवरऑल फिल्म की हिंदी डबिंग की बात करें तो डिसेंट वे में क्रिएट की हुई है, जिसकी वजह से फिल्म देखने का मजा आपका जरा भी नहीं बिगड़ेगा। अब बात करते हैं फिल्म के परफॉर्मेंस की। तो फिल्म के लीड एक्टर यानी कि Suriya, जो नीडू मारन का कैरेक्टर निभाते हुए नजर आते हैं, उस कैरेक्टर के लिए काफ़ी बढ़िया तरीके से उन्होंने काम किया हुआ है। इस फिल्म के थ्रू वो अपनी करियर बेस्ट परफॉर्मेंस देते हुए नजर आते हैं। फिल्म का जो कैरेक्टर था उसमें उन्होंने आसानी से एक बढ़िया सी डेप्थ क्रिएट की हुई है। उन्होंने परफेक्ट वे में उस कैरेक्टर को समझा हुआ है। नीडू मारन का कैरेक्टर इस तरह का था कि उसके सपने काफ़ी बड़े थे और अपने सपनों को पूरा करने के लिए वो काफ़ी मेहनत कर रहा है और हर बार उसको जिस तरह से नाकामयाबी मिल रही है, जिसकी वजह से उसमें एक फ्रस्ट्रेशन भी आ रहा है, वो सभी चीज़ों को Suriya ने अपने कैरेक्टर में बढ़िया तरीके से डाला हुआ है। उन्होंने अपने रोल को काफ़ी अच्छे वे में समझा हुआ है। उसमें उन्होंने इमोशंस में जो वेरिएशन क्रिएट किए हुए परफेक्ट है। इस फिल्म के डिफरेंट इमोशन की वजह से Suriya का परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार नजर आता है और उनके इस इमोशंस का रोलर कोस्टर आपको पूरी फिल्म में इम्प्रेस कर जाएगा और उनका परफॉर्मेंस पूरी फिल्म में आपका ध्यान खींच के रखेगा। Suriya के परफॉर्मेंस के बाद अब बात करते हैं Aparna Balamurali की, जो फिल्म की लीड एक्ट्रेस थी।
और उन्होंने बढ़िया तरीके से Suriya के कैरेक्टर को सपोर्ट दिया हुआ है। उन्होंने उनकी वाइफ का किरदार निभाया हुआ है। जिस तरह से उनका कैरेक्टर लिखा गया था उस पर Aparna Balamurali का काम काफ़ी शानदार नज़र आ रहा था। उनकी एक्टिंग एबिलिटी काफ़ी परफेक्ट नज़र आ रही थी। वो पूरी तरह से Suriya के कैरेक्टर को एक पिलर की तरह सपोर्ट दे रही थी। एक्सप्रेशन, इमोशन, साथ ही में जो बॉडी लैंग्वेज थी और Suriya के साथ जो केमिस्ट्री उन्होंने शेयर की हुई है, वो सभी चीज़ों को मिलाकर उन्होंने एक शानदार परफॉर्मेंस डिलीवर किया हुआ है। अभी रिसेंट टाइम में जितनी भी एक्ट्रेस का मैंने परफॉर्मेंस देखा हुआ है उसमें मुझे Aparna Balamurali का ये परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बेस्ट लगा हुआ है। इसके अलावा Paresh Rawal का जो नेगेटिव रोल था वो उन्होंने काफ़ी क्लासी वे में निभाया हुआ है। वो बढ़िया तरीके से अपने रोल के थ्रू अपने कैरेक्टर में एक अच्छी डेप्थ क्रिएट करने में कामयाब रहते हैं। इसके अलावा आपको मोहन बाबू एयरफोर्स के ऑफिसर के रूप में दिखाई देंगे, जिनका रोल तो छोटा था लेकिन दो तीन सीन में भी वो हमारा दिल जीत जाते हैं। इसके अलावा बाकी सभी सपोर्टिंग आर्टिस्ट ने जिस तरह से उनको कैरेक्टर दिया हुआ था उसी हिसाब से अपना काम निभाया हुआ है, जिसकी वजह से फिल्म का ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार नज़र आता है। तो मैं 2020 की Tamil language drama film Soorarai Pottru, जिसका हिंदी डब वर्जन यानी कि Udaan, इस फिल्म को 10 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूँ। कुल मिला के बात करें तो soorarai pottru यानी कि Udaan, जिसमें आपको Suriya और Aparna Balamurali की बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। इस फिल्म के सभी टेक्निकल एस्पेक्ट भी आपको ज़रूर पसंद आएंगे और जो डायरेक्शन है, जो नरेशन है वो काफ़ी एंगेजिंग है। एंगेजिंग ड्रामा देखने के लिए आप ये फिल्म ज़रूर देख सकते हो। फिल्म को आपको मिस नहीं करना चाहिए। ये एक बढ़िया सी इंस्पायरिंग फिल्म है जिससे एक अच्छी इंस्पिरेशन मिलती है। तो बस गाइज आज के रिव्यू में इतना ही था। आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपने फिल्म देख ली या फिल्म देखने वाले हो तो फिल्म देखने के बाद हमें comment करो कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवी के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलिएगा। Thank you.